अगले दिन बानी रूही जागकर बाहर आती हैं तो पूरा घर अगरबत्ती की खुशबू से महक रहा था।
क्या बात है पारस, इस उजड़े चमन में फिजाएँ महकी महकी कैसे?
<laughs> तुम भी ना बानी, माँ ने कहा था पूरे घर में धूप बत्ती फैलाने को। और जाओ, तुम भी नहा धोकर तैयार हो जाओ, उसके बाद हवन होने वाला है।
हवन? कैसा हवन? एक मिनट, क्या मैंने सही सुना? तुमने हवन कहा?
हाँ बिटिया, कल रात घर में सांप देखने के बाद मैं घबरा गई हूँ। ये संकेत किसी बड़े खतरे को बता रहे हैं। ऐसी कोई बला हमारे घर के आसपास आए, उससे पहले ही शिव नाम की पूजा और एक हवन करवा लेती हूँ।
तो मिस, आज कुछ इंडियन पहन लोगी तो माँ को अच्छा लगेगा।
अच्छा माँ जी को लगेगा और तुमको? हम्म?
वो मुझे आ, मैं वो बानी नहीं यार, तुम तो मुझे फंसा देती हो।
तुम्हें अच्छा लगे तो मैं कुछ खास ज़रूर पहनूँगी। क्या पता तब तुम नज़र उठाकर इस बानी की तरफ़ एक बार देख ही लो।
और पारस नज़र उठाकर प्यार भरी निगाहों से बानी की ओर देखकर मुस्कुराता है। बानी भी इतराकर अंदर चली जाती है। हवन का नाम सुनते ही रूही के कदम अपने आप ही पीछे होने लगते हैं और वो पीछे से आ रही गीता से धम से टकराती है। सत्यानाश कर दियो, एरी हीरोइन, जो तू हमारी ये साड़ी पर चाशनी गिराई है, इसको कौन साफ़ करेगो?
वो मैं, काकी, वो मैं।
अरे काकी, अब देखो, आप पर गिरी भी तो चाशनी, मीठी मीठी चाशनी। अब तो आपकी मिठास और बढ़ गई है प्यारी काकी।
और पारस काकी को झप्पी देता है। हट पगले, ऐसी बातें करेगा तो ये बूढ़ी काकी तेरे प्यार में कहीं पागल ना हो जाए।
अरे any time my sweetheart.
Geeta का रूही से ध्यान हट जाता है और तभी पारस रूही को आँख मारता है। रूही को पारस की ये अदा बहुत अच्छी लगती है और वो आहिस्ता से अंदर चली जाती है।
अगर मैं इस हवन में शामिल हुई तो सब गड़बड़ हो जाएगा। मुझे कैसे भी करके यहाँ से निकलना ही होगा।
बानी जाकर अपने कमरे का दरवाज़ा लगाती है।
अगर हवन के दौरान मेरा सच सामने आ गया तो सब गड़बड़ हो जाएगी। मैं ऐसा नहीं होने दे सकती।
आखिर रूही और बानी कौन बनकर आई है icchapyaari naagin? क्या आप पकड़ पाए हैं? अगर पकड़ पाए हैं तो जरा हमें भी बताओ। अभी कमेंट बॉक्स में। रूही और बानी दोनों के कमरे का दरवाज़ा खुलता है। रूही ने भगवा रंग का सूट और बानी ने बहुत सुंदर भगवा रंग की साड़ी पहनी थी। पतली सी साड़ी में से उसकी झांकती पतली कमर, महीन गुलाबी होठ, आँखों पर आ रहे बाल, ये सब देख पारस के कदम बानी की ओर बढ़ने लगते हैं। तभी गीता आकर बानी के कमर पर अपना तौलिया रखती है।
हाय हाय, पतली कमरिया, इतनी हीरोइन बनेगी तो घर के मर्दों का दिल बहक जावेगो छोरी, थोड़ा पल्लू ठीक कर।
बानी चुपचाप पल्लू ठीक करती है। बच्चों, ये तुम्हारे दोस्त लोग कुछ खाए भी होंगे या नहीं?
सत्यानाश जाए उस बस का। ले बताओ, हम तो मौज मस्ती में भूल ही गए कि उन दो लड़का को बाहर भेजे रही। काकी, मैं अभी फ़ोन लगाती हूँ। हाँ मैं भी।
मैं भी मेरी बेटी दिशा को फ़ोन कर जल्दी आने को कहती हूँ। ऐसा ना हो कि वो आए और आप लोग चले जाएँ।